हाई मैं रुपेश कुमार सिंग आप सभी का स्वागत करता हूँ बानिक के यूटूब चेनल में और आज का हमारा जो इनपोटांट वीडियो आने वाला है वो है आपका यूरोपियन कॉंटिनेंट के उपर जी हाँ यूरोपियन कॉंटिनेंट के उपर अच्छा इससे पहले मैं एक वीडियो आपका एसियन कॉंटिनेंट के पर भी बना चुका हूँ ठीक है तो अगर आपने ये वीडियो अभी तक नहीं देखा वो वीडियो तो जाइए उसको पहले देखिए और वहाँ पर आपको एसियन कॉंटिनेंट के बारे में बहुत सारे इन्पोर्टांट जानकारी मिल जाएगी तो आज का जैसे बताएगे आपको हमारा जो इन्पोर्टांट वीडियो है वो रहेगा मेली आपका यूरोपियन कॉंटिनेंट के उपर तो चले सुरू करते हैं देखिए जो आपको तो European Continent है, आपको पता होना चे, इडिस दा सगेंड स्मॉलेश् together, आफ्तर और अस्ट्रेलिया, अस्ट्रेलिया के बाद, हमारा जो सकेंड स्मॉलेश् श्. कॉंटिनेंट है, वो है जाद रहिएगा, आपका European Continent. लेकिन, जाद रहिएगा, पॉपुलेशन वाइज अगर आप लोग देखते हो तो यूरोप इस दा सेकेंड मोस्ट पॉपुलेशन वाइज दो नमर पे आता है नेकिये जो यूरोपियन कॉंटिनेंट है वहाँ पे आपको नियली 50 कंट्री देखने को मिल जाएंगे लेकिन एकॉर्डिंग टू उनाइटेड नेशन उनाइटेड नेशन के द्वारा अगर देखा जाए तो यूरोप में ओनली 44 कंट्री आपको देखने को मिलेगे अगर देखा जाए तो जो यूरोप कॉंटिनेंट है उसका जो हाइएस्ट पीक है उसका नाम है याद देखिएगा आपका माउंट एलब्रस जिसकी उच्चाई आपका 5-6-3 मिटर है नेक्स्ट अगर देखते हो तो जैसे हमारे मेजर रिलीजियन है वो आपको देखने को मिलेगा क्रिस्चिनिटी, इसलाम ऑब जूडाइजम ये तीन रिलीजियन आपको देखने को मिल जाएगी नेक्स देखा जाए तो जो यूरोप कॉंटिनेंट है वहां का जो सबसे उराल रिवर एक नदी है जिसका नाम है आपका उराल रिवर जो कि आपका एसिया और आपका जो यूरोप है उसके बीच में क्या बनाती है आपकी बॉर्डर बनाती है नेक्स्ट अगर आप लोग देखते हो कि area-wise and population-wise यूरोप का जो सबसे बड़ा country है उसका नाम याद रखिएगा आप लोग रस्या और उसके साथ याद रखिएगा दुनिया का सबसे छोटा कंट्री इसका नाम है Vatican City ये भी आपको देखने को मिल जाएगा कहां पे ये भी आपको देखने को मिलेगा यूरोप के रोम सहर के पास इटाली में देखने को मिल कॉंटिनेंट खोप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा सो लाइक कीजिए और जेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ हैंगे सो मज़